देखिए, आज 15 अगस्त है और आज पूरा देश, पूरा भारतवर्ष आज़ादी का अठहत्तरवां साल मना रहा है, यानी आज अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस है। और इस मौके पर देश के प्रधानमंत्री, अलग-अलग राज्यों के मुख्यमंत्री भी झंडा फहराए हैं। और अगर हम Bihar के संदर्भ में बात करें तो Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने भी आज पटना के ऐतिहासिक गांधी मैदान में झंडा फहराया है। लेकिन हम आपको ये बताएंगे कि क्या आप जानते हैं कि Nitish Kumar ने 18वीं बार झंडा फहराकर एक नया Record बनाया है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। Nitish Kumar Bihar के पहले ऐसे मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने 18 बार झंडा फहराने का Record बनाया है। तो चलिए हम आपको आगे की वीडियो में विस्तार से बताते हैं कि Nitish Kumar की पूरी जर्नी क्या रही, कब उन्होंने Cm पद की शपथ ली और Nitish Kumar से जुड़ी तमाम बातें भी हम आपको आगे की वीडियो में विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे और आप देख रहे हैं Sach Talks. सबसे पहले तो हम आपको ये बता दें कि Nitish Kumar से पहले सबसे अधिक तिरंगा फहराने का Record प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री Bihar केसरी श्री कृष्ण सिंह के नाम था। उन्होंने 14वीं बार गांधी मैदान में ध्वजारोहण किया था, लेकिन Nitish Kumar ने 18वीं बार ध्वजारोहण करके एक नया Record बना दिया है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री Nitish Kumar 24 नवंबर 2005 को Cm पद की दोबारा शपथ लिए थे। इससे पहले वे 7 दिन के लिए मुख्यमंत्री बन चुके थे। 2005 में पद संभालने के बाद 2013 तक लगातार मुख्यमंत्री रहे। इस दौरान उन्होंने झंडा फहराया। बीच में उन्होंने लोकसभा चुनाव में मिली पार्टी की करारी हार के बाद मुख्यमंत्री का पद जीतन राम मांझी को सौंप दिया। उसके बाद 20 मई 2014 को जीतन राम मांझी को Cm बनाया गया। उसके बाद 22 फरवरी 2015 को मांझी इस पद से हटा दिए गए। आपको बताएं कि Nitish Kumar ने दोबारा सत्ता संभाली। 2015 से लेकर 2020 तक Nitish Kumar दोबारा मुख्यमंत्री बने। उसके बाद से लगातार मुख्यमंत्री हैं। इस दौरान कई राजनीतिक उतार चढ़ाव आए, लेकिन Nitish Kumar मुख्यमंत्री बने रहे। इसके अलावा 2023 में 17वीं बार गांधी मैदान और मुख्यमंत्री आवास में तिरंगा फहराया था Nitish Kumar ने। और अब जब बात 2024 की करें तो 2024 में 18वीं बार झंडा फहराकर Nitish Kumar ने नया Record अपने नाम बनाया है। यानी Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar इस बार पटना के ऐतिहासिक गांधी मैदान में झंडा फहराकर अपने नाम एक नया Record बनाए हैं। और कहा जा रहा है कि Nitish Kumar Bihar के पहले ऐसे मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने 18वीं बार झंडा फहराया है। आप ये समझिए कि ये कोई मामूली Record नहीं है, ये बहुत बड़ा Record है। हम बात करें देश के संदर्भ में तो देश के प्रधानमंत्री Narendra modi आज 11वीं बार झंडा फहराए हैं, लेकिन Nitish Kumar Bihar में गांधी मैदान में मुख्यमंत्री आवास पर 18वीं बार ध्वजारोहण किए हैं। बाकी आप इस खबर के लिए क्या कहेंगे, आपकी क्या राय है, अपनी राय बताइएगा। वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं ऐसे ही किसी खास और नए वीडियो के साथ, तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।